गाइस सब्सक्राइब करो मेरे चैनल दीपांच माजन को बेल आइकन को प्रेस कर दो और आल को प्रेस करो जिससे मैं अपने चैनल पर जो भी उडियो से अप्लोट करूँ उसकी अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंच जाए हलो गाइस कैसे आप सब मेरे नामे दीपांच माजन मेरे चैनल दीपांच माजन की एक नए उडियो में आपका भूद्बोश स्वागत है दोस्तों आज मैं आपसे बात करने वाला हूँ रेड्मी नोटेट प्रो के बारे में और आपको कम्प्लीट डिटेल्स दूँगा कि ये फोन कब लोटो सकता है इस फोन की कैसेख से और इस पोन की प्राइजेंग इंडिया में क्या रह सकती है साथे आपको मेरी एक्सुटेशन्स बता ऑंगा कि मैं क्या सुचता हूँ रेड्मी नोटेट प्रो के बारे में मुझे उमीड आपको ये वीडियो पसंद आई ज तो उल्डियो को एंड तक देखना वीडियो को थोड़ा सा भी स्किप मत करना सबसे पहले अगर हम बात करते हैं पर इस फोन के बिल्ड कॉलिटी की तो यह फोन भी आने वाला एक ग्लास बोडी के साथ में जैसा कि हमने रेडमी नोट 7 प्रो में देखा था यहां पर भी आप पप अफिक केमरा भी देखने को मिल सकता है हमें इस फोन में लेकिन दोस्तो जहां तक मुझे लगता है इसमें डौट नोच ही देखने को मिलेगी हमें दोस्तो इसके बाद अगर हम बात करते हैं आपर इस फोन की स्क्रीन साइज की तो इस फोन में भी आपको 6.3 निचिस क अपर दोस्तो इसके बद अगर हम बात करते हैं पर कुछ और चीजों की जैसे इस फोन में आपको हिट फॉन जैक भी देखने को मिल जाएगा साथी दोस्तो इस फोन में आपको IR ब्लास्टर भी देखने को मिलेगा मेंस आप अपने फोन को एस रिमोट की तरह काम में ले अगर हम बात करते हैं पर इसके रियर कैमरा की तो इस फोन में आपको ट्रिपल रियर कैमरा सेट अप देखने को मिल सकता है जहां पर प्राइमरी लेंस होने माला है 64 में का पिक्सल का दूस्तो इहां पर आपको सेमसन का ISOCELL GW1 सेंसर देखने को मिलेगा सेकेंडरी कैमरा काफी अच्छा रहने माला है दोस्तो इसके बाद करको बात करते हैं पर इस फोन की बैटरी की तो इस फोन में वहाप वह आपको 4000 इमेज की बैटरी देखने को मिल सकती है जहां पर आपको कॉलकों कूउमकृक्षर्ज 4.0 का सप्पोर्टस देखने को मिल सकता है तो नहीं ह 64GB storage, 6GB RAM, 64GB storage और 6GB RAM 128GB storage अगर हम बात करते हैं अपर इस फोन की pricing की तो दोस्तो इस फोन की pricing base variant के लिए 15,000 रुपे के आसपास रह सकती है means 14,000 रुपे भी रह सकती ही, 15,000 रुपे भी रह सकती है फिर 16,000 रुपे भी रह सकती है तो दोस्तो इन शॉर्ट इस फोन की pricing 14,000 रुपे से लिए 16,000 रुपे के बीच में रह सकती है दोस्तो अगर हम भात करते हैं पर इस phone के launch की तो दोस्तो Xiaomi India के CEO Manu Kumar जेंजी ने हमें बताय था कि हमारे जो 64 megapixel के साथ में camera वाला phone होगा उसे हम Q4 2019 में launch करेंगे Q4 बोले तो October, November और December यह 3 months में से किसी एक month में आप कोई phone देखने को मिल जाएगा तो दोस्तो यह phone भी आपको November के month में देखने को मिल सकता है में भी October month में भी launch हो सकता है लेकिन दोस्तो जहां तक मुझे लगता है आपको November month में ही देखने को मिलेगा तो दोस्तो यह थी Redmi Note 8 Pro की complete details दोस्तो मुझे तो यह phone काफी अच्छा लगबागी दोस्तो आप मुझे comment करके बताई कि आपको यह phone कैसा लागा आपके recording इसमें में क्या के देखने को मिल सकता है और आपके recording इसकी pricing क्या रह सकती है यह भी आप मुझे comment करके जरू से बताईगा तो दोस्तो बस फिलाल की वीडियो में इतने देखने के लिए आपका भूट-बहुत धन्यवाद मुझे उमीद है आपको यह वीडियो प्रसंद आया होगा अगर आपको यह वीडियो प्रसंद आया तो इस वीडियो को लाइक और शेर करना बिल्कुल नहीं साथी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और वे लाइक और प्रस कर दीजिए जिसने में अपने चैनल पर जो वीडियो सब्लोट करूँ उसकी अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंचाए यदि आपको कोई कमेंट सला सुझाओ है तो आप मुझे नीचे कमेंट करके जरूर से बता सकते हैं मैं हुदी पांस और मैं मिलता हूँ आपसे हमारी अगली वीडियो में तब तक के लिए गुड़ बाई